जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हों विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, Zindgi Bane Aasaan, Zindgi Bane Aasaan, Zindgi Bane Aasaan.
नमस्कार दोस्तों, ओम शांति। स्वागत है आपका हमारे प्रोग्राम Zindgi Bane Aasaan में। दोस्तों, हजारों मील का रास्ता भी एक कदम से ही शुरू होता है। पहल लेने की बात है। कभी भी जिंदगी में आप अगर कहीं रुक गए हैं, जहां आपको लग रहा है कि अब इसके बाद क्या होगा हमें पता नहीं है, आप डर रहे हैं, उस वक्त आप अपने आप को ये बोलिए कि नहीं, मुझे चलते रहना है और आगे चल के मंजिल मेरा इंतज़ार कर रही है। तो देखिएगा कि आपके अंदर का जो ये आत्मविश्वास है वो धीरे-धीरे बढ़ने लगेगा। इस खूबसूरत बात के साथ आज के प्रोग्राम की हम शुरुआत करते हैं। हमारे साथ है Dr. Girish Patel ji. Om Shanti, welcome to our show.
Om Shanti. Thank you.
Doctor साहब, अ, हज़ारों मील का रास्ता, आज stress जो हम देख रहे हैं हमारी ज़िंदगी में इतना बढ़ता जा रहा है, हज़ारों मील का रास्ता लगता है कि कहाँ जाकर के मुझे शांति मिलेगी। वो शांति को ढूंढते ढूंढते हम थक चुके हैं। रिश्तों में ढूंढ रहे हैं, दोस्तों में ढूंढ रहे हैं, ऑफिस में ढूंढ रहे हैं, कहीं भी हमको ये शांति नहीं मिल रही है। अब इस शा-, इस stress से कोप अप करने के लिए क्या आध्यात्मिकता हमें मदद कर सकती है?
डेफिनेटली अब तक भी हमने कई बातों की चर्चा की है।
हाँ जी,
और एक जो नया सा पहलू है, आपने भी बताया कि भी संबंधों में हम शांति को ढूंढने की कोशिश करते हैं, और जब हम कारणों को भी देखते हैं, अधिकतर जो तनाव है उसमें दो बातें तनाव में, एक तो कोई परिस्थिति आई आपको तनाव हुआ, और दूसरा ऐसा हमारा व्यक्तित्व बन गया कि भाई वो परिस्थिति आई हमको तनाव हो गया।
बिल्कुल। करेक्ट,
हम सब जानते हैं एक सिंपल सी चीज कि भाई स्कूल से बच्चे लेट छूटे और सभी बच्चे अपने घर में एक घंटा लेट पहुंचे, तो आप देखिए कि भी कुछ मदर्स है वो तो रिलैक्स हो सकते हैं कि शायद लेट हुए होंगे, फोन कर लिया ना भी किया, लेकिन कुछ तो एकदम डिस्टर्ब, बाप रे क्या हो गया, कहीं हो गया, ऐसे कुछ हो तो नहीं गया, प्रॉब्लम तो नहीं गया,
ओके, हम्म, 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 हाँ। और सबसे मेन बात, उस वक़्त आधे से ज़्यादा माताएँ नेगेटिव सोचती हैं, क्योंकि अ, इनसिक्योरिटी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है हमारे अंदर में रिश्तों को लेकर के।
सोचने लगती है। हम्म करके
थोड़ी देर के लिए भी अगर बात ना हो किसी व्यक्ति से तो हम डरने लगते हैं कि कहीं मैं उन्हें खो ना दूँ, कहीं मैं उन्हें खो ना दूँ।
हम्म लगते हैं, हाँ करेक्ट करेक्ट करेक्ट, हाँ कारण है।
तो ये इनसिक्योरिटी भी stress का कारण बनता जा रहा है।
और ये एक बैकग्राउंड है जैसे stress के लिए एक तो वह का- एक प्रकार की घटना और दूसरा वो आपकी पर्सनालिटी।
जी। हाँ जी। करेक्ट।
जैसे कहेंगे कि भी बीज बोया तो अगर धरती वैसी नहीं है तो वो फल नहीं आएगा।
करेक्ट.
तो ऐसे ही अगर आपका मन स्टेबल है, आपकी पर्सनालिटी पॉजिटिव है, तो बल परिस्थिति वही आई, आपको तनाव नहीं होगा।
ओके.
तो वह दोनों में मेडिटेशन हेल्प करता है।
ओके.
एक तो आप देखेंगे कि जो भी मनोविज्ञान की बहुत सारी थियरीज है, सेगमेंट फ्रॉइड के द्वारा वो शुरुआत हुआ और फिर तो बहुत कुछ आगे चला।
Hmm, hmm. जी।
तो सब थियरीज को हम देखते हैं, उसका सार यही है कि बच्चा जब जन्म होता है उसका और बड़ा होता जाता है, तब उसका जो शारीरिक विकास होता है, ऐसे ऐसे उसका मानसिक विकास भी होता है।
ओके।
और जब वह मन से डेवलप हो रहा है बच्चा, तब अगर कहीं प्रॉब्लम हो गए, है ना, कहते कि वहां कहीं वो रुक गया, मतलब अलग अलग थियरी है।
करेक्ट.
जैसे सेगमेंट फ्रॉइड ने कहा कि भाई ने ओरल फेज, एनल फेज, ऐसे अलग अलग फेजेस उन्हें बताए। हाँ, वो भले हम वो डिफरेंट में न जाए, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है वह बात, लेकिन अगर सिंप्लीफाई करें तो इतना सिंपल सा है कि बच्चा बड़ा होता जाता है और तब जो उसकी मानसिक स्थिति है उसमें अगर वो प्रॉपरली ग्रो करे, कहीं डिफिकल्टीज ना आए, कॉन्फ्लिक्ट्स ना आए, तो वो परफेक्टली ग्रो होगा।
हुँ, हुँ। जी। ओके।
और अगर वहां कहीं कॉन्फ्लिक्ट्स आ गए, वो प्रॉपर उसका डेवलपमेंट नहीं हुआ, तो भल उस समय शायद कुछ भी दिखाई ना दे, लेकिन आगे चल के उसको बीमारियां हो सकती है, बड़े होकर के उसको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं।
हुँ, हुँ। ओके। ओके।
तो यहाँ आध्यात्मिकता में अगर हम देखेंगे तो ये ना, ये सारी बात संबंधों की है।
जी।
कहते हैं कि भाई बेटा है, उसको माँ अच्छी लगती है, एक साइकोलॉजिकल नेचुरल प्रोसेस कहा ना।
हुँ। हुँ।
बेटी को पिता अच्छे लगते हैं, और जब वो बड़े होते हैं तो अगर नेचुरल वे में वो बात चली जाए, फॉर एग्जाम्पल कि भाई बेटा समझता है कि भी पिता स्ट्रिक्ट है, पिता मुझे ऐसा कर रहे हैं, परंतु अगर वो नॉर्मल ग्रोथ उसकी अंडरस्टैंडिंग से हो जाए ना, तो then he will grow normally.
करेक्ट। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। Okay.
The same way daughter also, अगर ये अंडरस्टैंडिंग आए कि भाई नो, माँ भी मुझे प्यार देती है, माँ भी मुझे अंडरस्टैंडिंग देती है, ऐसे करके उसका प्रॉपर ग्रोथ हो तो she will also grow normally, है ना।
हुँ, हुँ।
तो यहाँ कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आता है, भाई बहन के साथ भी प्रॉब्लम आ सकता है, है ना। तो ये ज-, आज एक मनोविज्ञान में मान्यता है कि अधिकतर जो प्रॉब्लम है ना वो हमारे संबंधों के प्रॉब्लम,
हुँ, हुँ।
स्टार्टिंग फ्रॉम चाइल्डहुड हम एडल्ट हो तब तक भी।
हुँ, हुँ।
तो आध्यात्मिकता यहाँ पर बहुत बड़ा मदद करती है कि संबंधों में जब गड़बड़ होती है तब हम मांग के ले नहीं सकते।
करेक्ट।
फॉर एग्जाम्पल कि भाई आ, आपकी सिस्टर आपको प्यार नहीं करती है ना, तो आप उसे झगड़ा करके वो प्यार मिलना नहीं है, वो सपोर्ट नहीं मिलना है, है ना।
हुँ, हुँ। करेक्ट।
परंतु आध्यात्मिकता में क्या हो रहा है, ऑटोमेटिक है, अगर प्रॉपरली किया जाए कि भी सारे संबंध हमें परमात्मा से जोड़ने हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
राजयोग में एक विशेष बात भी आती है कि न केवल परमात्मा के गुणों का अनुभव करे, परंतु मैं सर्व संबंधों का प्यार भी अनुभव करूं, पिता के रूप में भी, माता के रूप में भी, शिक्षक के रूप में भी, सदगुरु के रूप में भी, सखा के रूप में भी, है ना।
जी।
तो ये सब संबंधों का प्यार अगर हम अनुभव कर लेते हैं तो फिर वो कॉन्फ्लिक्ट दूर हो गया। ये तो नहीं, वो कॉन्फ्लिक्ट है ना, वो प्रॉब्लम करता है।
हुँ, हुँ।
जैसे अभी नहीं, बचपन से मेरे मन में ये है कि मेरे फादर स्ट्रिक्ट थे, मेरे फादर ने बहुत मुझे मारा, मेरे फादर ने मेरा ध्यान नहीं रखा, मेरी बहन का ध्यान ज्यादा रखा, है ना। अगर वो मेरे में ग्रंथि है तो मुझे आगे चल के प्रॉब्लम करेगी।
हुँ, हुँ।
लेकिन अगर वही व्यक्ति मेडिटेशन करने लगे और परमात्मा से पूरा एक पिता का प्यार प्राप्त करे कि नहीं, परमात्मा ही मेरे पिता है, परमात्मा मुझे पिता के रूप में मेरी पालना कर रहे, पिता के रूप में मुझे वो साइकोलॉजिकली स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे, है ना?
जी।
वो अगर अनुभूति आ जाए तो वो जो वहां कॉन्फ्लिक्ट है कि भाई शरीर के पिता ने प्यार नहीं दिया, वो खत्म हो जाएगा।
हुँ, हुँ। ओके।
मे बी उसका सब्स्टिट्यूट भी मिल गया आपको। जो जरूरत है वो तो इमोशनल है, Ultimately no everything is emotions.
करेक्ट। हुँ, हुँ।
तो वो जो emotion है कि भी पिता का प्यार नहीं मिला ना, वो एक प्रकार से, जैसे मैं आमतौर पर ये मानता हूं इन सिंप्लीफाइड साइकोलॉजी कि ये भी एक आत्मा में सेंटर क्रिएट हो जाते हैं, हमारी साइकी में एक सेंटर क्रिएट हो जाता है कि मुझे पिता का प्यार नहीं मिला, you know my mother was very strict, तो जब हम परमात्मा से, भले आपको याद भी नहीं करना है, एक व्यक्ति बस सीरियसली रोज ध्यान करता है, अच्छे से ध्यान करता है, परमात्मा को पिता के रूप में याद करता है, उसका प्यार प्राप्त करता है, उसका सेटिस्फेक्शन होता है, तो डेफिनेटली वो बात कवर हो जाएगी। और उससे जो कॉन्फ्लिक्ट, हाँ।
तो आप कहना चाह रहे हैं तो आप कहना चाह रहे हैं कि अगर मेरे अ, पिता से मुझे प्यार की थोड़ी-सी कमी रही है, तो अ, भगवान से अगर मैं उनको पिता बना लूँ, तो वो सारा जो इमोशनल अ, ब्लॉकेज है, वो ट्रांसफ़र हो जाएगा।
हम्म, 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 हाँ, हाँ, क्योंकि वो मिल गया ना।
हुँ, हुँ।
जो चीज आपको चाहिए, फॉर एग्जाम्पल, भी डिफरेंट सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ कि भाई मेरे में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, है ना, तो भाई मुझे विटामिन बी ट्वेल्व चाहिए और उसके कारण प्रॉब्लम हो रहे हैं, है ना, जो भी सिम्टम्स, मैं एंशियस हो रहा हूँ, वीकनेस आ रही है, वो सिम्टम्स हो रहे हैं।
हुँ। जी। करेक्ट।
अगर मैं विटामिन बी ट्वेल्व का इंजेक्शन ले लूँ तो दूर हो गया, है ना।
करेक्ट, ट्रू।
तो ऐसे ही जो भी stress, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम इस बात से निर्माण हुआ कि मेरे फादर ने मुझे पूरा अटेंशन नहीं दिया, मेरी ठीक से संभाल नहीं की और माय फादर वाज स्ट्रिक्ट। जब परमात्मा से वो प्यार हम प्राप्त करते हैं तो वो इंजेक्शन हो गया बी ट्वेल्व का आपको, ये जो कमी थी वो कभी फुलफिल हो गई।
ओके। भर गए।
हाँ, it's very easy, सिर्फ हमको अच्छे से करना है।
Okay. ओके.
प्रॉपरली अगर हम प्रैक्टिस करें तो it is not at all difficult, no, and it is a wonderful thing.
Very interesting, very interesting actually.
Hmm,
Uh, doctor साहब कई बार ऐसा होता है कि रिश्ते जब हम भगवान के साथ कायम करते हैं, तो ये तो मैं जानती हूँ कि मैं कुछ मैं उनसे कुछ माँग रही हूँ या फिर शायद मैं उनसे सिर्फ़ बातें कर रही हूँ।
हम्म,
लेकिन उनसे मुझे वापस रिप्लाई बैक जो आता है, वो मैं कैसे ट्रेस करूँ?
हम्म,
क्योंकि वो तो निराकार है, आप ही ने कहा कि वो निराकार है।
हम्म, हम्म,
अगर वो निराकार है, तो मैं उनसे किस तरह से बातें कर सकती हूँ?
हम्म,
किस स्टेज में मुझे रहने की ज़रूरत है, किस किस पात्र बनने की ज़रूरत है जिससे मैं भगवान से डायरेक्ट कनेक्शन कर सकूँ?
हम्म। एक्चुअली तो आप देखो ना, कुछ करने की जरूरत नहीं।
अच्छा।
जैसे गीता में भी है कि भाई भगवान को कुछ नहीं चाहिए, है ना, उनको अपना वो फूल नहीं चाहिए, उनको प्रसाद नहीं चाहिए, है ना।
हुँ, हुँ। करेक्ट। हुँ, हुँ।
क्लियर आता है कि भी परमात्मा को तो बस सिर्फ अपना भाव चाहिए, वैसे एक भाव इंपॉर्टेंट है, है ना। तो बस वो भाव से आप परमात्मा को याद करो और पॉजिटिवली कि वो मेरे पिता है, सचमुच पिता के रूप में मुझे सब कुछ दे रहे हैं।
हुँ।
और जो शरीर के पिता है, ये सोचे कि भी उनकी तो अपनी लिमिटेशंस थी कि बेचारे अपनी उलझनों में इतने उलझे हुए थे कि हमको टाइम नहीं दे पाए, है ना।
करेक्ट। ट्रू।
उनके सामने और दस समस्याएँ थी। फॉर एग्जाम्पल कि भी वो बीमार थे, इसके कारण मेरा अटेंशन नहीं दे पाए, है ना। परंतु परमात्मा में कोई बात नहीं है, he can always give me love forever.
Okay.
ओके।
दूसरी ये भी बात समझने की है कि बल ऐसे आमतौर पर यह कहा जाता है कि भी माता पिता तो सब बच्चों को एक जैसा प्यार करते हैं, परंतु फिर भी कहीं थोड़ा बहुत भेद आ सकता है कि जो बच्चा एकदम शांत है, उनकी बातों को मान रहा है, तो माता पिता ज्यादा प्यार करते हैं।
हुँ, हुँ।
कोई बेटा, कोई बच्चा जिद्दी है, है ना, उनके सामने बोलता है, तो माता पिता थोड़ा ध्यान कम करते हैं, है ना।
करेक्ट।
तो ये जो बाह्य शारीरिक रिश्ते हम कहे तो उसमें कुछ न कुछ कंडीशन हो सकती है, है ना, प्यार देने की, परंतु परमात्मा हमें अनकंडीशनल प्यार देते हैं, है ना।
ओके। ओके।
एक वंडरफुल चीज है, अगर ये चीज समझ ली जाए और ध्यान में थोड़ा सा वो भाव करे कि परमात्मा मैं जो हूं जैसा हूं मुझे प्यार करते हैं।
हुँ।
ये भी मनोविज्ञान में माना गया है कि हर बच्चा ये चाहता है कि मैं जो हूं जैसा हूं मुझे प्यार करो, मेरी कोई स्पेशलिटी के कारण मुझे प्यार नहीं करो, है ना।
जी। करेक्ट। हुँ।
You accept me as a person.
Correct.
और अगर गहराई से सोचा जाए तो God only can do this, nobody else can do it, है ना।
hmm. Correct.
तो इसलिए हम परमात्मा को सर्व संबंधों से याद करें तो then no wonders can be created.
Correct.
और यहाँ यह सोचना है कि लाइफ इज अ सीरियल,
हुँ, हुँ।
हम पक्का भी सीरियल में पार्ट था तो ऐसा था।
हुँ, हुँ।
देखते हैं ना, कई बार हमने सीरियलों में देखा है कि भाई, I am giving different example कि भाई सीरियल में तो वो दोनों एक्टर और एक्ट्रेस खूब लड़ते हैं, लेकिन रियल लाइफ में तो उनको प्यार हो गया, है ना।
जी। करेक्ट। हाँ, करेक्ट।
ऐसे कई एग्जाम्पल है। तो सो देयर तो they are doing only acting. तो ऐसे सोचो कि पिता मेरे से स्ट्रिक्ट थे, लेकिन maybe that was a part of his acting.
करेक्ट। Hmm, hmm, hmm.
No, as a soul no we are good.
Correct, that is so beautiful.
नहीं, हाँ,
इससे कितने सारे जो प्रॉब्लम्स है रिलेशनशिप्स के ये ख़त्म हो सकते हैं और जो वो एक तकरार जो चलती रहती है वो ख़त्म हो जाए ऑटोमेटिकली।
हाँ, जाएगी, हाँ, true true.
Very nice, very nice.
बस only no we should be pure.
या
नहीं, जितना अच्छे भाव से परमात्मा को याद करो, है ना, वो ऑटोमेटिक मिलेगा।
जी। वाओ!
हाँ? और एंड देन नो वेट, ऐसा नहीं कि अब मैंने क्या अभी के अभी सॉल्यूशन हो गया।
करेक्ट।
कहते हैं ना भगवान के घर में देर है, हाँ, तो वो थोड़ा टाइम लग सकता है, हम्म, परंतु बस मैं उनको याद करता हूँ, उनसे शक्ति लेता हूँ, उसमें फायदा तो है ही है।
अंधेर नहीं। हुँ।
कोई ये भी कहे कि भाई नहीं हो रहा है, तो भी मैं क्यों परम भगवान को याद करूं कि मैंने तीन महीना तो किया या नहीं हुआ।
हुँ।
तो भी ये सोचना है कि जो भी मैंने परमात्मा को याद किया, जो शांति का अनुभव किया है ना, जो एकाग्रता का अनुभव किया, उससे मुझे फायदा ही हुआ।
करेक्ट।
जो ब्रेन हमारा है वो सेंटर्स क्रिएट करता है, या तो कहेंगे कि आत्मा में भी थॉट्स के सेंटर्स क्रिएट होते हैं।
करेक्ट।
तो भल आपके समस्या का समाधान नहीं हुआ, परंतु आत्मा तो शक्तिशाली बनी, ब्रेन भी शक्तिशाली बना। एक मैं सिंपल सा उदाहरण आमतौर पर देता हूं कि यहाँ studio से बाहर मैं 2000 किलो का एक बड़ा सा पत्थर रख दूं और आपको कहूं कि रोज इसको 15 मिनट धक्का मारो, रोज आप बिल्कुल परफेक्ट टाइम पे आके 15 मिनट उसको धक्का मारते हैं, लेकिन वो पत्थर एक मिलीमीटर भी आगे नहीं गया, तो कुछ काम हुआ?
हम्म। हम्म। करेक्ट, कुछ भी नहीं।
काम हुआ नहीं? देखो काम हुआ, आपके मसल स्ट्रांग हो गए, पत्थर नहीं हिला परंतु आपके मसल्स तो स्ट्रांग हो गए, है ना।
कैसे? अच्छा। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ऐसे ही अगर हम सचमुच परमात्मा को प्यार से याद करते, मन को एकाग्र करते, तो आपका विल पावर तो बढ़ता है, आपको नए सर्किट्स क्रिएट होते हैं, है ना, वो पुराने कर्म है वो कम होते हैं और एक दिन वो सॉल्यूशन भी मिल जाएगा।
हम्म। जी। How beautiful, this is so beautiful. Doctor साहब, कई बार ऐसा होता है कि अ, जब हम बात करते हैं मेडिटेशन करने की, कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में होते हैं, पेन के वक्त जब भगवान को याद करते हैं, ज़्यादातर जब बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है तो उसकी याद आती है।
हम्म हम्म हम्म
अब उस मोमेंट पे अ, उनसे बातें किस तरह से करनी है मुझे जब मैं पेन में हूँ, तो उनसे जब बातें करूँगी मैं भगवान से, तो ऐसे कौन सा तरीका है, क्योंकि आपने कहा है ना मुझे ये बोलना है कि मैं कामी कप का कपटी हूँ, ना मुझे अपना तिरस्कार करना है, और बस उनसे बातें करना है, तो उनसे कैसे बातें करें जिससे मेरा पेन कम हो जाए?
हम्म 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 हम्म, हम्म। नहीं नहीं, सिंपल सा देखो कि भी एक तो ये है कि नहीं परमात्मा आप, आपको अगर पता है पेन का, फॉर एग्जांपल है ना, कि से भी रिलेशनशिप का पेन है, है ना, तो परमात्मा को याद करे और ये कहे कि परमात्मा आप मुझे शक्ति दो, आप मुझे वो विस्डम दो, वो विवेक दो कि मेरी कहाँ गलती है तो मैं चेंज हूँ।
जी, जी। एग्जैक्टली। ओके। ओके।
अधिकतर संबंधों में यह देखा गया है कि हमें अपनी गलती नहीं दिखाई देती है, सामने वाले की गलती दिखाई देती है।
हमेशा ब्लेम गेम चलता है, बिल्कुल।
हाँ होता नहीं नहीं, और लोग तो ये कहते मेरा कुछ भी नहीं, हमें तो लगता है इसका ही प्रॉब्लम है पूरा, है ना?
हम्म, करेक्ट।
हम सामने का देखते हैं कि भी जैसे है भाई कहीं ये पेशेंट्स होते हैं इनफैक्ट, और कभी समय डिटेल में भी डिस्कस कर सकेंगे कि भी फॉर एग्जाम्पल कि भाई पत्नी है, है ना, बड़ी डोमिनेटिंग है, गुस्से वाली है, पीछा करती है उसका, छोटी छोटी बातों में शक करती है, और फिर इतना किया कि पति डिस्टर्ब हो गया, उसको एक थप्पड़ मार दी, तो बोलेगा इसने थप्पड़ मारी, इसने मुझे खून निकाला, ये इसका ही है पूरा, मैं पुलिस स्टेशन पे जाऊंगी, है ना।
हम्म। अरे। हम्म।
लेकिन ये नहीं समझते कि वो स्टार्टिंग पॉइंट आपने कहाँ तक, उसके टॉलरेंस को एक्सट्रीम तक आप ले गए थे।
Correct.
No, you need change in many cases.
Correct.
वो जो है ना रियलाइजेशन बड़ा मुश्किल होता है कि जो अगर हम परमात्मा के सामने सचमुच ये कहे कि आप मुझे बताइए कि ये संबंधों में प्रॉब्लम है लेकिन मेरी गलती कहाँ है, है ना, मैं अपने आप को कैसे चेंज करूँ।
जी।
तो देखो परमात्मा आपको मोटिवेशन भी देगा, and that is a positive change.
वाओ! जी, बिल्कुल।
जो हमने पहले भी डिस्कस किया था फोर सी में कि do things which are under your control, है ना, List है ना।
Control and make a list of it.
और यहाँ पर तो परमात्मा से आपको प्रेरणा मिलेगी, है ना, कि भी तुम ये करो
Okay. अच्छा, एक और क्वेश्चन मेरे दिमाग में आया। कई बार ऐसा होता है कि अम, जब हम शांति से भगवान की याद में बैठते हैं, तो एक तरीके का जैसे अ, ट्रैफिक जैम हो जाता है थॉट्स का, यहाँ का, पीछे का, आगे का, शायद फ्यूचर का, पास्ट का। ऐसे सिचुएशन में क्या राइटिंग हेल्प्स? अगर मैं उन्हें लेटर लिखूँ तो will that help?
Definitely ना।
Because I am very because thoughts तो कंट्रोल में ही नहीं है मेरे। अभी जो चल रहा है, जितना कुछ चल रहा है, शायद पेन में हूँ मैं, शायद किसी ने मुझे बुरा बोल दिया है या मेरा दिन ही खराब गया है।
हम्म, हम्म।
तो ऐसे सिचुएशन में राइटिंग विल हेल्प मेरे थॉट्स को केंद्रित करने के लिए?
राइटिंग विल डेफिनेटली हेल्प. भगवान को बोले लेटर भी लिखो।
ओके।
दूसरा वास्तव में ये भी लिखो कि अंदर में चल क्या रहा है और उसका कॉज ढूंढो।
ओके। वो भी लिखें।
हाँ लिखो तो अच्छा ही है, या तो अवेयर हो जाओ तो भी चल, लेकिन लिखना और भी अच्छा है कि आपके पास लिखत में कि भाई यहाँ यहाँ मैं कंफ्यूज रहा हूँ, ये हो रहा है मेरे।
ओके। तो एक तरीके से ना इससे इससे क्या होगा, एक तरीके से हम डायरेक्टली भगवान को बोल रहे हैं कि देखिए मेरी ये, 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 ये प्रॉब्लम्स हैं।
हम्म
बट अभी आपने कहा था थोड़ी देर पहले कि भगवान से मदद ना माँगे, तो
एंड नहीं, मदद की बात नहीं कि आप मुझे विस्डम दो।
विज़डम।
भगवान आके पैसा नहीं देगा आपको, है ना, लेकिन भगवान आपको अक्ल देगा कि भी पैसा कैसे कमाना है, है ना।
ओके। ओके, फिर ठीक है, फिर ठीक है।
ऐसे समझो भगवान आके है ना आपका कैंसर ठीक नहीं करेगा।
जी। करेक्ट।
वो स्टोरी आपने सुनी होगी तो कि भाई ये कैंसर वाले पेशेंट ने भगवान को याद किया।
अच्छा।
शॉर्ट में बताता हूँ, लंबी स्टोरी है ये, कि भी भगवान तुम मुझे मदद करना, है ना।
जी। हुँ, हुँ।
और उसके बाद फिर एक एक डॉक्टर आए, कैंसर सर्जन आया, रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट आया, है ना, कीमोथेरापिस्ट आया, सबको उसने वापस भेज दिया कि मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है, भगवान मुझे मदद करने वाला है, और मर गया।
हुँ, हुँ।
फिर भगवान के पास गया, उसने कंप्लेन की कि भगवान जी आपने तो बोला था मैं मुझे मदद करेंगे, देखो मेरी तो मृत्यु हो गई।
आपने किया नहीं?
तो भगवान ने कहा बुद्धू, वो कैंसर सर्जन को किसने भेजा था, है ना, वो रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट को किसने भेजा था, कीमोथेरापिस्ट को किसने भेजा था, मैं नहीं भेजा था, तूने उसकी मदद नहीं ली।
ओके। हुँ, हुँ। हुँ।
सुनो, God helps us through somebody.
Yes.
बस भगवान का मैं कहे और फिर कि भी आप और वो सॉल्यूशन आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा, नहीं ना, कोई ना कोई रूप से।
ठीक है।
और अभी दूसरा जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट सी बात है कि भी हर संबंधों का प्यार परमात्मा से प्राप्त करो।
ओके।
ये भी कर सकते कि कोई एक संबंध आपको तनाव कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल कि भी माँ से आपको तनाव हो रहा है, you are disturb because of your mother, तो माँ का खूब प्यार परमात्मा से प्राप्त करो, है ना, तो ऑटोमेटिक वहां पर बैलेंस आ जाएगा।
करेक्ट। हम्म। हम्म। ओके। पर डॉक्टर साहब, इस इस बात से मेरे दिमाग में एक सवाल आया कि अ, भगवान के साथ सारे रिश्ते तो जोड़ लेंगे, तो क्या सभी के साथ रिश्ते तोड़ दे तो बेटर रहेगा? जो मनुष्यों के साथ कर रहे हैं हम, वो रिलेशनशिप्स, क्योंकि दोनों निभाना तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा ना।
<laughs> नहीं नहीं बिल्कुल, ये तो गलत हो गया ना, दिस इज नो ऑलवेज एक नेगेटिव अप्रोच हो गया।
अच्छा।
जैसे कहें ना हर दवाई की साइड इफेक्ट होती है, तो ऐसे ये कहेंगे कि भाई ये भगवान को याद करने की साइड इफेक्ट होगी, कोई अगर ऐसा करे तो।
हम्म। अच्छा, ठीक है।
ऐसा नहीं करना है। एक्चुअली क्या करना है कि जो भी हमारे संबंध है, अब सिर्फ हमारी अंडरस्टैंडिंग गलत हो गई। जैसे हमने देखा था कि ये सीरियल है,
ओके। हम्म।
कि भी सीरियल में ये मेरा बॉस है, है ना, वो बॉस का रिश्ता है, और उसमें सीरियल में पार्टी है कि वो बॉस मुझे डांटता है, तो ही कैन नॉट अवॉइड, है ना, उसको स्क्रिप्ट ही दी गई है कि तुमको इसको डांटना है।
हम्म। ओके। पर मैंने ऐसा क्या बुरा किया है कि मुझे ही डांट पड़ती है?
नहीं नहीं, लेकिन वो तो सीरियल में तभी तो वो सीरियल है ना।
ओके।
लेकिन हम ये समझे कि भी उनके साथ मुझे संबंध बनाना है।
ठीक है।
जैसे भी आपके पिता स्ट्रिक्ट थे, तो भी पिता स्ट्रिक्ट होने का पार्ट पहले से स्क्रिप्ट में है मुझे, हाँ, और मैं उनसे मुझे वो नहीं लेना है, मुझे जो प्यार है वो परमात्मा से प्यार प्राप्त करना है और ये संबंधों को निभाना है।
ओके, तो मैं उनको ब्लेम नहीं करूँ। ओके। ओके। करेक्ट।
जैसा भी आए बेस्ट वे में मैं अपना पार्ट बजाऊं, है ना, इन संबंधों को मैं निभाऊं, और एक्चुअली जो प्यार प्राप्त करना है वो परमात्मा से करे।
ओके।
ये अगर डिफरेंस एक्चुअली हो जाए, जैसे फिर से सीरियल की बात पे आते हैं, है ना, कि भाई भाई सीरियल में कोई पति पत्नी है, है ना, वो लड़ते हैं, परंतु वो समझता है ना कि भाई मेरा पति तो और कोई है, वो मेरा पति नहीं है, रोल प्ले मैं कर रहा हूं, तो डिस्टर्ब नहीं होगी।
जी। हाँ जी। हम्म, सिर्फ रोल प्ले कर रहे हैं। करेक्ट। करेक्ट।
तो ऐसे यहाँ पर भी है कि ये मेरे पिता भी ये रोल में है, ये रोल ऐसा मिला है डिस्टर्बेंस का है, परंतु एक्चुअली मेरे पिता तो परमात्मा स्वयं है।
वाह।
No really God is my father, उनसे मुझे सारा प्यार मिलता ही मिलता है। ये तो टेम्पररी यहाँ पर जो स्टेज पर थोड़ा रोल करना है उसमें मैं कर रहा हूँ, and I am not attach to that role, so I am relaxed.
तो इससे आई थिंक एक और बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है कि अ, मैं भरपूर होती जाऊँगी।
हम्म, हम्म।
तो शायद जब मैं मेरे डैडी से बात करूँ, तो मेरे बात करने का तरीका जो बदल देखेंगे वो, तो वो वो भी शायद अच्छे बन जाएँ।
नहीं, वंडरफुल, नहीं, ये यही होता है।
है ना? ये भी हो सकता है ना?
नहीं नहीं नहीं, ये होना ही चाहिए, क्योंकि because we keep on expecting, और आपका वो नेगेटिव होता है, आपका नेगेटिव होता है, उसके कारण पॉजिटिव कभी होता ही नहीं।
ओके. Correct. Correct. करेक्ट.
समझो आप दो बार चार बार पॉजिटिव हो जाओ, सामने वाला ऑटोमेटिक पॉजिटिव होगा।
Very nice, this is very nice.
नहीं, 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 that what you said, no, it's good, it happens naturally once we have that awareness.
तो यहाँ से भरें और फिर वो रिलेशनशिप्स में देते जाएँ तो ऑटोमैटिकली सारे रिलेशनशिप से stress जो है वो ख़त्म हो जाएगा।
That is one part कि भी रिलेशनशिप में दे, लेकिन इम्पोर्टेंट कि भी प्यार के लिए हम रिलेशनशिप को में से एक्सपेक्ट नहीं करें।
yes. अच्छा।
भी रिलेशनशिप पे they are a part of this serial ना।
okay.
जैसे भी यही बात कि भी सीरियल में कोई पिता है ना, तो, तो वहां तो सिर्फ वो एक्टिंग करता है ना, उसके बाद वो एक्चुअली जो एक्सपेक्टेशन तो उसके जो रियल पिता है उससे करेगा।
करेक्ट। करेक्ट।
सिमिलरली यहाँ पर भी कि भी तो स्टेज पे मेरे रियल पिता तो परमात्मा है, उनसे मुझे प्यार लेना है, उनसे सपोर्ट लेना है, है ना।
हुँ, हुँ।
He is caring and that is unconditional.
hmm, hmm. Okay.
अगर एक बार वो अंडरस्टैंडिंग आ जाए तो, तो सचमुच में ये संबंध हुए। सपोज भाई ऑफिस में कुछ प्रॉब्लम हुआ आपका, कि जैसे ऑफिस से आपने परमात्मा को याद किया कि भाई you are my real boss, है ना, आप ही मेरे सर्वस्व हो, बस मैं तो आपके लिए कर रहा हूँ, है ना, आप बताते ऐसे मैं अपने जीवन को जी रहा हूँ, तो फिर वो चीज मिल गई तो ये तो खत्म हो गया कि this was a part of a no, एक प्ले का पार्ट था, दूसरा कुछ नहीं था।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। करेक्ट। बिल्कुल ठीक कहा आपने डॉक्टर साहब। ये इतनी सारी खूबसूरत बातें हमने सीखी जिसमें मुझे एक बहुत ही अच्छी बात लगी कि अगर हमने भगवान के साथ रिश्ता जोड़ लिया तो ऑटोमेटिकली हमारे सारे जो stress है वो ख़त्म होने लगेंगे और सारे रिश्ते अगर हम भगवान के साथ जोड़ लें तो मैं हमारे अंदर में जो खालीपन है वो भी ख़त्म हो जाएगा।
हम्म। भरोसा, wonderful.
Thank you so much doctor साहब, thank you for coming in this show.
Om Shanti.
Om Shanti. दोस्तों, आज हमने क्या जाना, जब हम बात करते हैं हमारे रिश्तों की, भले थोड़ा सा टकराव चल रहा है, लेकिन उसी वक्त अगर आप भगवान के साथ वही रिश्ता जोड़ें तो आप महसूस करेंगे कि ऊपर से आपको वो उनका सकाश मिलेगा। साथ ही साथ वो भरपूरता की जो आपके अंदर फीलिंग आएगी उससे आपके सारे रिश्ते भी अपने आप ही सुलझने लगेंगे। इस खूबसूरत बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में Zindgi Bane Aasaan. ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindgi Bane Aasaan, Brahmakumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven. Zindagi Bane Aasaan at godlywood studio dot O R G.
जिंदगी की राह में कहीं खो गया इंसान, मंजिलें मिल जाएंगी जरा खुद को ले तू जा। हौसलों को कर बुलंद होंगे पूरे अरमान, मुश्किलें मिट जाएंगी वो चेहरों पर मुस्कान, वो चेहरों पर मुस्कान। राजयोग के तू राज को जान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान।